कि परेशानी के लिए यह आख के लिए यह अधूत है कि आख के परेशानी के लिए भी हम दो तरह से सका प्रयोग कर सकते हैं इसका इजिसाफ है इसका रस निकाल करके आप इसको आख में भी डाल सकते हैं वो लाबकारी है उससे जो आँख में धूंदलापन है या दूसरी परेशानिया है उसमें स्वाफ लाब पहुंचाता है इसके अतिरिक्त इसका रस निकाल करके जो रूए का जो फावा है ना कॉटन को थोड़ा सा रूई को आप क्या करें कि थोड़ा सा भीगो करके आँख क उपर रख करके थोड़ी दर के लिए आप शांती से लेट जाएं आँखों की जो ठंडक के लिए आँखों की गर्मी की शांती के लिए वो बहुत ही अदभूत है